हेलो भाई नमस्कार, मैं Durgesh अपने यूट्यूब चैनल Durgeshtrick में आपका फिर स्वागत करता हूं। आज मैं फिर एक नया वीडियो लेकर आया हूं। बहुत से लोगों को कन्फ्यूजन होता है चिन्हों का नियम, जैसे क्या होता है कि माइनस इंटू माइनस क्या होता है, अर्थात चिन्हों का जब आपस में गुणा करेंगे तो उसका परिणाम क्या आएगा। बहुत ही कन्फ्यूजन होता है, लेकिन आज आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। उदाहरण सहित मैं आपको बताऊंगा कि किसका किसके साथ multiplication करने पर क्या उसका रिजल्ट आता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे मैं भी मोटिवेट होता रहता हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे यहाँ पे हमने लिखा है चिन्हों का नियम इन multiplication, यानी गुणा करना है। तो पहला जो हमारा है, जो लिया हूं मैं, माइनस इंटू माइनस, माइनस का जब माइनस में गुणा करेंगे तो रिजल्ट क्या आएगा, इसका रिजल्ट आएगा प्लस हो जाएगा, ये प्लस आएगा। देखिए जब माइनस और माइनस दोनों माइनस रहेगा, आपस में मल्टीप्लाई किया जाएगा तो प्लस होगा। जैसे मैं बता दे रहा हूं आपको, जैसे माइनस हम अगर फोर ले रहे हैं, इंटू कर दे रहे हैं माइनस थ्री, जब इसका हम गुणा करेंगे आपस में तो चार तिहाई बारह होता है, यह आ जाएगा बारह। अब माइनस इंटू माइनस गुणा किए हैं तो प्लस हो जाएगा, यहाँ पे प्लस हो जाएगा। वैसे लिखा नहीं जाता है, लेकिन मैं आपको समझाने के लिए लिख दे रहा हूं कि माइनस माइनस प्लस हो जाता है, लिखा नहीं जाता है। ये हमारा सही आंसर आएगा। अब बात बात आती है, अब माइनस और माइनस देख लीजिए, अब प्लस और प्लस को देख लेते हैं। सीरियल से नहीं चलेंगे तो इससे आपको दिमाग में याद रहेगा कि माइनस माइनस होता है तो प्लस हो जाता है, और प्लस प्लस रहेगा तो क्या होगा। जब प्लस प्लस का हम गुणा करेंगे आपस में तो वो आएगा हमारा प्लस ही आएगा। जैसे मैं आपको बता दे रहा हूं, प्लस टू इंटू थ्री, इसके सामने कुछ नहीं लिखा है अर्थात प्लस है, तो प्लस यहां पे मैं ले ले रहा हूं। अब इसका जब आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा छः, प्लस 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 में आता है, गुणा करने पर प्लस में आता है, यहाँ पे प्लस होता है, लिखा नहीं जाता है, लेकिन यहाँ पे मैं आपको समझाने के लिए लिख दे रहा हूँ, इसका आंसर ये आ जाएगा। तो आशा करता हूँ आपको ये समझ में आ रहा होगा कि माइनस माइनस प्लस हो जाता है और प्लस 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 ही रहता है। अब कंफ्यूजन बहुत होता है कि माइनस और प्लस, तो माइनस प्लस या प्लस माइनस कोई भी आए माइनस ही होता है, आगे आए पीछे आए माइनस ही रहेगा। जैसे इसका रिजल्ट आ जाएगा माइनस और इसका भी रिजल्ट आ जाएगा माइनस। तो आशा करता हूं आपको समझने में ये अच्छे से समझ में आ रहा होगा कि अगर माइनस माइनस है तो प्लस हो जाएगा, प्लस प्लस है तो प्लस हो जाएगा, और माइनस प्लस है तो माइनस हो जाएगा, और प्लस माइनस है तो माइनस हो जाएगा। आगे पीछे कहीं भी रहे, अगर एक भी माइनस आ गया तो वो माइनस में ही जाएगा। जैसे इसका भी हम उदाहरण लेकर देख रहे हैं, जैसे minus two into plus फोर कर दे रहा हूँ। तो पहली बात तो आप जानिए कि ये माइनस में आएगा, आपके दिमाग में तुरंत सेट हो जाना है कि minus plus minus into plus जो है कि गुणा करेंगे तो आएगा माइनस में, तो माइनस हम लिख देंगे, फोर टू जा एट हो जाएगा, इसका आंसर माइनस एट आ जाएगा। अब प्लस और माइनस का जब गुणा करेंगे तो ये भी माइनस ही आएगा। जैसे यहाँ पर मैं कर दे रहा हूँ छः इंटू प्लस छः माइनस थ्री, इसका जब गुणा करेंगे तो आएगा अठारह आ जाएगा और ये माइनस हो जाएगा। तो ये रही चारों सिंबल। अब आशा करता हूं कोई आपको कंफ्यूजन कोई नहीं होगा, प्लस माइनस का कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। अगर आपको कोई कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, इसको मैं फिर से और विस्तार से बताने का प्रयास करूंगा। तो आशा करता हूं ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो यार एक लाइक तो बनता है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।